स्वागत है आज की वीडियो में। आप सबने इस कंपोनेंट को घड़ियों के अंदर इस्तेमाल होते हुए देखा होगा। यह एक घड़ी का सबसे ज़रूरी हिस्सा होता है। कई लोग इसे कैपेसिटर कहते हैं क्योंकि ये दिखने में कैपेसिटर जैसा ही होता है, और कई लोग इसे प्रोसेसर कहते हैं, लेकिन ये इन सब में से कुछ भी नहीं है। इसका असली नाम है crystal oscillator. अब इसे crystal oscillator क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें एक crystal को यूज़ किया जाता है जिसका नाम होता है quartz crystal. आपने कई बार घड़ी के ऊपर quartz लिखा हुआ देखा होगा, तो ये वही quartz होता है। इसे बाकी मिनरल्स की तरह धरती के अंदर से ही निकाला जाता है। Quartz की एक खासियत होती है कि जब हम इसमें इलेक्ट्रिक करंट भेजते हैं तब ये वाइब्रेट करने लगता है या ऑसिलेट करने लगता है, और ये एक सेकंड में ज़्यादा नहीं बस बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ बार ऑसिलेट होता है। एक सेकंड के अंदर बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ बार। तो जब इसे घड़ी के अंदर इस्तेमाल किया जाता है तब इसे ट्यूनिंग फॉर्क के जैसी शेप में लाया जाता है। ट्यूनिंग फॉर्क को आपने देखा होगा, ये कुछ ऐसा दिखता है। इसे ट्यूनिंग फॉर्क की शेप देने के बाद इसे एक छोटे से मेटेलिक सिलेंडर के अंदर डाल दिया जाता है और इसके दो टर्मिनल्स को निकाल लिया जाता है। अब इसके साथ ही इसे बैटरी को कनेक्ट कर दिया जाता है जिससे ये ऑसिलेट होने लगती है। अब जैसा कि हमने पहले देखा कि quartz crystal एक सेकेंड में बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ बार ऑसिलेट करेगी, तो हम क्या करते हैं कि इसके साथ एक काउंटर को लगा देते हैं। अब ये काउंटर क्या करेगा कि quartz crystal के हर एक ऑसिलेशंस को काउंट करता रहेगा और जैसे ही बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ ऑसिलेशंस कंप्लीट होंगे ये एक करंट सिग्नल को आगे मोटर में भेज देगा, जिससे मोटर हर एक सेकेंड में एक बार मूव करेगी और हमारी घड़ी चलने लगेगी और ये प्रोसेस रिपीट होते रहेगा बार बार। अब मोटर के रोटेट होते ही ये घड़ी के अंदर लगे बाकी सभी गियर्स को भी रोटेट करवाने लगेगा, जिससे घड़ी के सेकेंड हैंड, मिनट हैंड और आवर हैंड तीनों चलने लगेंगे अलग-अलग स्पीड पर, और हमें सही टाइम देखने को मिल जाएगा। Quartz crystal को एनालॉग clock के साथ-साथ डिजिटल clock में भी यूज़ किया जाता है, लेकिन डिजिटल टाइप clock में quartz crystal के ऑसिलेशंस को डिजिटली स्क्रीन पर दिखाया जाता है। तो ये था आज का हमारा वीडियो घड़ी की working और quartz crystal के ऊपर। उम्मीद है आपको ये अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।